अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।
नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क के खास कार्यक्रम ke banabe sonar bangla में आप सभी का स्वागत है। भाजपा नेता जहां अपनी चुनावी रैलियों में तृणमूल शासन की कथित नाकामियों पर निशाना साध रहे हैं, वहीं मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने अब सीधा हमला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर बोल दिया है। ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री के खिलाफ जिस भाषा का उपयोग किया है वह दर्शाता है कि हमारी चुनावी राजनीति कितनी गिरती जा रही है, जिसमें दूसरे दलों के नेता प्रधानमंत्री पद की मर्यादा और गरिमा का भी ध्यान नहीं रख रहे हैं। आज की इस रिपोर्ट में आपको विस्तार से बताएंगे ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री के खिलाफ क्या-क्या बातें कही हैं। इसके अलावा बात करेंगे बंगाल में बढ़ती राजनीतिक हिंसा की, साथ ही आपको बताएंगे कि एक फर्जी खबर के फैलने पर चुनाव आयोग ने क्या स्पष्टीकरण दिया है। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं ममता बनर्जी की। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधते हुए उन्हें सबसे बड़ा दंगाबाज और धंधाबाज करार दिया और कहा कि उनकी किस्मत पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति Donald ट्रंप से भी बुरी होगी। हुगली जिले के शाहगंज में एक रैली को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा, मोदी और गृह मंत्री अमित शाह पूरे देश में झूठ और नफरत फैला रहे हैं। ममता बनर्जी ने कहा, नरेंद्र मोदी देश के सबसे बड़े दंगाबाज हैं। ट्रंप के साथ जो हुआ मोदी के साथ उससे भी बुरा होगा। हिंसा से कुछ हासिल नहीं किया जा सकता, ऐसा ममता बनर्जी ने कहा। ममता बनर्जी ने आगे कहा, मैं विधानसभा चुनाव में गोलकीपर रहूंगी और भाजपा एक भी गोल नहीं कर पाएगी। सभी शॉट गोल पोस्ट के ऊपर से चले जाएंगे। मुख्यमंत्री ने कोयले की हेराफेरी से जुड़े एक घोटाले के सिलसिले में Trinamool Congress के सांसद Abhishek Banerjee की पत्नी से सीबीआई पूछताछ की भी निंदा की और कहा कि यह हमारी महिलाओं का अपमान था। इस बीच cricketer Manoj Tiwary और कई बंगाली अभिनेता रैली में ममता बनर्जी की मौजूदगी में TMC में शामिल हुए। उधर मुर्शिदाबाद के नीमतीता रेलवे स्टेशन पर हुए धमाके के संबंध में पश्चिम बंगाल सीआईडी ने एक बांग्लादेशी नागरिक को हिरासत में लिया है। इस धमाके में राज्य सरकार के मंत्री जाकिर हुसैन और 20 से अधिक लोग घायल हो गए थे। नीमतीता रेलवे स्टेशन पर यह धमाका 17 फरवरी की रात करीब 10 बजे तब हुआ जब Trinamool Congress के नेता और श्रम राज्य मंत्री हुसैन प्लेटफॉर्म संख्या 2 पर कोलकाता के लिए ट्रेन का इंतजार कर रहे थे।
सीआईडी के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा, हमने एक व्यक्ति को हिरासत में लिया है और आगे की जांच जारी है। धमाके में घायल हुए जाकिर हुसैन और अन्य लोगों का शहर के एक सरकारी अस्पताल में इलाज चल रहा है। दूसरी ओर पश्चिम बंगाल के पश्चिमी मेदिनीपुर जिले में मंगलवार रात बाइक सवार हमलावरों द्वारा बम और गोलियों से किए गए हमले में राज्य में सत्ताधारी Trinamool Congress के एक कार्यकर्ता की मौत हो गई और दो अन्य घायल हो गए। बताया जा रहा है कि नारायणगढ़ पुलिस थाना क्षेत्र के अंतर्गत अभिरामपुर गांव में शौभिक दोलुई और Trinamool Congress के दो अन्य कार्यकर्ता बैठे हुए थे। तभी लगभग रात नौ बजे तीन व्यक्ति मोटरसाइकिल पर आए और उनकी ओर एक बम फेंका। पुलिस के अधिकारी ने कहा कि हमलावरों ने मौके से भागने से पहले 24 वर्षीय दोलुई पर गोलीबारी भी की। उन्होंने कहा कि तीनों को खड़गपुर के एक अस्पताल में ले जाया गया, जहां दोलुई को मृत घोषित कर दिया गया। वहीं दो अन्य को गंभीर हालत में मेदिनीपुर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में स्थानांतरित कर दिया गया। Trinamool Congress के स्थानीय नेताओं ने भाजपा पर हमले में शामिल होने का आरोप लगाया है। हालांकि भाजपा के जिलाध्यक्ष समित दास ने दावा किया है कि यह Trinamool Congress की आंतरिक लड़ाई का परिणाम है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से बम फेंके जा रहे हैं, ये पश्चिम बंगाल का हाल है। इसी बीच चुनाव आयोग ने कहा है कि केंद्रीय पुलिस बल विशेष रूप से पश्चिम बंगाल नहीं भेजे जा रहे हैं, बल्कि सभी चुनावी राज्यों में उनकी तैनाती की जा रही है। साथ ही चुनाव आयोग ने ध्यान दिलाया कि यह कई दशकों से चल रही नियमित प्रक्रिया है। चुनाव आयोग ने कहा है केंद्रीय पुलिस बलों को नियमित रूप से अग्रिम क्षेत्रीय अधिकार के लिए लोकसभा व विधानसभा वाले राज्यों में भेजा जाता है जहां चुनाव होने हैं, विशेषकर उन गंभीर और नाजुक क्षेत्रों में जिन्हें सावधानीपूर्वक की गई अग्रिम समीक्षा में चिन्हित किया जाता है और जिनके बारे में राजनीतिक दलों और अन्य इकाइयों सहित विभिन्न स्रोतों से पुख्ता फीडबैक प्राप्त होता है। चुनाव आयोग ने कहा कि यह परिपाटी 1980 के दशक से चल रही है। आयोग ने कहा कि इसके संज्ञान में आया है कि मीडिया के कुछ वर्गों में पश्चिम बंगाल में विशेष रूप से केंद्रीय पुलिस बल भेजने की खबर छपी है। आयोग ने इस खबर पर स्पष्टीकरण देते हुए कहा है कि केंद्रीय पुलिस बल सभी चुनाव वाले राज्यों असम, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल और केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी में भेजे गए हैं।